एक औरत को आखिर क्या चाहिए होता है? राजा हर्सवर्धन युद्ध में हार गए हतकडियों में जीते हुए पडोसी राजा के सम्मुग पेश किये गए पडोसी देश का राजा अपनी जीत से प्रसन था और उसने हर्सवर्धन के सम्मुग एक प्रस्ताव रखा यदि आप एक प्रसन का जवाब हमें लाकर दे दोगे तो हम तुम्हारा राज्य लुटा देंगे अन्यथा उम्र के लिए तैयार रहे प्रसन है एक इस्तरी को सचमुझ क्या चाहिए होता है इसके लिए तुम्हारे पास एक महने का समय है हर्सवर्धन ने यह प्रस्ताव सिवकार कर लिया वे जगा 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 जाकर विदेश्यों विद्वानों और तमाम घरेलों इस्तरियों से लेकर इत्यांगनाओं वैस्याओं दासियों और रानियों सादवी सबसे मिले और जानना चाहा कि एक इस्तरियों सचमिच क्या चाहिए होता है किसी ने को सोना, किसी ने चांदी, किसी ने हीरे जवाहरात, किसी ने प्रेम, प्यार, किसी ने बेटा, पिता, पती और परिवार तो किसी ने राजबाट और सन्यास की बातें की मगर हर सवर्धन को संतोस ना हुआ महिना बीतने को आया और हर सवर्धन को कोई संतोस जनक जवाब नहीं मिला किसी ने सुझाया कि दूर देश में एक जादुगर्नी रहती है उसके पास हर चीच का जवाब होता है सायद उसके पास इस प्रस्न का भी जवाब हो हर्सवर्धन अपने मित्र सिध्राज के साथ जादूगर्णी के पाज गए और अपना प्रस्न दोहराया जादूगर्णी ने हर्सवर्धन के मित्र की ओर देखते हुए कहा मैं आपको सही उत्तर बताऊंगी परन्तू इसके एवज में आपको मित्र की मुझसे साधी करनी होगी मतलब आपके मित्र को मुझसे साधी करनी होगी जादूगर्णी वुडिया तो थी ही बेहत बसूरत थी उसके बद्बूदार पोपले मुझसे एक सड़ा दात जलका जब उसने अपनी कुटिल मुस्क्राहट हर्स रधन की और फेंकी हर्स रधन ने अपने मित्र को परसानी में नहीं डालने की खातिर मना कर दिया सिद्ध राज ने एक बात नहीं सुनी और अपने मित्र के जीवन की खातिर जादू गर्णी से विवाह को तैयार हो गया तब जादू गर्णी ने उत्तर बताया इस्त्रिया स्वयम निल्ने लेने में आत्म निल्बार बनना चाहती है यह उत्तर हर्स वर्दन को कुछ जमा पड़ोसी राजजिके राजा ने भी इसे स्विकार कर लिया और उसने हर्स वर्दन को उसका राजज लवटा दिया इधर जादू गर्णी से सिद्धर राजज का विवा हो गया जादू गर्णी ने मदू रात्ती को अपने पती से कहा चुकि तुम्हारा हिर्दर पवित्र है और अपने मित्र के लिए तुमने कुर्वानी दी है अतहम मैं 24 घंटों में 12 घंटे तो रूपसी के रूप में रहूंगी और बाकी के 12 घंटे अपने सही रूप में बताओ तुम्हें क्या पसंद है सिद्ध नाज ने कहा प्रिये यह निर्णा तुम्हें ही करना है मैंने तुम्हें पत्नी के रूप में शुविकार किया है और तुम्हारा हर रूप मुझे पसंद है जादुगर्नी यह सुनते ही रूपसी बन गई तो उसने कहा चुकि तुम्हें निर्णा मुझ पर छोड़ है पर मांसे ग्रूप से कोई भी महिला परतंत नहीं है इसलिए जो लोग पतनी को घर की मालकिन मना देते हैं वे अक्सर सुखी रिखे जाते हैं आप उसे मालकिन भले ही ना बनाएं पर उसकी जिन्दगी के एक हिस्से को मुक्त कर दें उससे उस हिस्से से जुड़े निलनाय स्वयम लेने दें अगर आप लोगों को हमारी ये खास प्रस्तोती अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें शेयर करें धन्यवाद